हेलो फ्रेंड्स, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज उनचालीस वर्षीय पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सबसे पहले चीज़ इनका जो दो तीन प्रश्न है मेजर कि अभी इनके लाइफ में काफ़ी परेशानी चल रही है और ये परेशानी लगभग एक साल से चल रही है, तो इसके क्या वजह हैं और ये स्थितियाँ कब से सुधरेंगी, सबसे पहली चीज़। सेकेंडरी, आगे कुछ क्या कर पाऊँगा, आगे की स्थितियाँ, आगे जीवन कैसा रहेगा इनका, तो वो सारा कुछ इनके पाम के माध्यम से भी देखते हैं कि इनके पाम में कौन से ऐसे प्रॉब्लम्स थे जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम है। सबसे पहले चीज़ मैं बता दूं, इनका पाम है साफ़ सुथरा, और साफ़ सुथरा पाम रहने के बाद इंसान की लाइफ में जो परेशानी की परसेंटेज रहती है वो थोड़ी कम रहती है। इंसान का काम स्मूथ तरीके से होता है, इंसान तो स्पष्टवादी होता है, इंसान साफ़ सुथरे काम करने वाला होता है, ठीक है, कोई ज़्यादा दिक्कतें नहीं है। और देखो पाम पे कुछ चीज़ें हैं ना, मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपको बहुत ज़्यादा लाइन फील नहीं होंगी, ठीक है। तो ज़्यादा लाइन नहीं रहने के बाद ये बहुत देखा गया है ऐसे जातकों के लाइफ में कि जो प्रॉब्लम्स की परसेंटेज रहती है पहले तो वो कम रहती है। सेकेंडरी क्या होती है ना कि ग्रहों के जो ग्रहों अगर ग्रह अगर स्थिति में हो, अच्छे स्थिति में हो, तो उनकी जो ताकत है वो अच्छी खासी इंसान के जीवन में उसके फल आते हैं। क्योंकि देखो साफ़ सुथरा रहने के बाद ना थोड़ा सा ये होता है ना, ग्रह अपने मूल अच्छे फल देने के लिए काफ़ी कैपेबल होता है अगर वो अच्छे स्थिति में रहा तो। तो इनका जो भी जो इनके लाइफ में प्रॉब्लम चल रही है उसका सबसे बड़ा रीज़न क्या है मैं आपको दिखाना चाहूँगा। इनका जो फेस चल रहा है वो यहाँ से चल रहा है, ठीक है। तो ये देखो कितना बड़ा एक लाइन इनके फेट लाइन को काट दिया, तो ये एक एक्सपेंस दर्शा रहा है, ठीक है। तो ये लाइन कोई क्रॉस नहीं बना, ठीक है, ये एक एक्सपेंस है, ठीक है, जो इनके भाग्य रेखा को कटा है, जो जीवन रेखा की तरफ से माइंड रेखा की तरफ से भी रेखा आके काटी हुई है, तो ये एक हैवी एक्सपेंस दर्शा रही है। इंसान को लॉस लगता है, इंसान का नुकसान होता है, इंसान का कोई भी वो काम कर रहे होते हैं तो उसमें उसको घाटा लगता है, ठीक है। ये लाइन मूलतः दर्शा रही है ये चीज़। और इस उसी इनके लाइफ में चालीसवें वर्ष में एक राहु लाइन ने इनके जीवन रेखा पर भी काटा। तो ये पीरियड मेरे ख्याल से अड़तीस के अराउंड से है, दो वर्ष की अवधि है इनके भाग्य रेखा पर भी जो कटी हुई है और जो लाइफ लाइन पर भी है, ठीक है। और उसी पीरियड में इनकी माइंड रेखा देखो, यहाँ पर से काफ़ी दबाव नुमा आकृति आपको फील होगी इस एज में, जिसे इससे गुजर रहा है यहाँ तक, ठीक है। तो ये लगभग चौंतीस वर्ष से ही दबाव झेल रहे हैं इनके माइंड रेखा के हिसाब से किसी ना किसी प्रकार की। तो ये कुछ इंडिकेशंस उनके पाम पे जिसके माध्यम से मैं बता पा रहा हूँ कि क्या प्रॉब्लम चल रही है। अब आगे की स्थिति कैसे रहेगी, देखो आगे इनका भाग्य रेखा अच्छा है, अच्छे स्मूथली चला है, तो ये रेखा कहीं ना कहीं एक स्टेबिलिटी दर्शाती है। और इनका भाग्य रेखा अगर आप ठीक से देखो ना तो ये बहुत पहले से डिस्टर्ब है, यहाँ पर कम दिखने वाली भाग्य रेखा है यहाँ से यहाँ तक।
तो ये लगभग इनका डिस्टर्बेंस का पीरियड है इनके लाइफ में। ये स्टार्टिंग ही है लगभग thirty four, thirty three, thirty four से कि भाग्य सा, भाग्य का साथ कम मिलना, या अगर मिला भी हो तो उसके फल अच्छे नहीं आए होंगे, एक्सपेंस हो गया होगा जिसमें इनको काफ़ी ज़्यादा नुकसान का सामना करना पड़ा होगा। ये लगभग इनके जीवन के forty three, forty four years तक तो हंड्रेड परसेंट दिख रहा है। मैंने दूसरे पिक्चर देखा तो उसके बाद से भाग्य रेखा अच्छी क्लियर है। तो देखो एक एक दो साल का और कष्ट है, चूँकि ये बाग एक भाग्य रेखा में स्ट्रेंथ आ सकता है, चूँकि आगे कुछ कट नहीं है तो जीवन में कुछ हो सकता है, कुछ उन्नति हो सकती है। आपके पाम पे प्रबल सूर्य रेखा इनका भी साथ आपकी लाइफ पे आएगा। तो इनका कोई बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं है, बस ये कि आगे का जीवन कब से स्थितियाँ ठीक होंगी। तो आ देखो आगे ठीक होने की आशंकाएँ काफ़ी अच्छी हैं। माइंड रेखा पर भी दबाव नहीं है फोर्टी के बाद, माइंड रेखा भी अच्छी स्मूथ है और भाग्य रेखा भी अच्छी खासी सीधी चली हुई है और सूर्य रेखा भी है। तो ऐसे लोग ज़्यादा दिन तो ऐसे लोग प्रॉब्लम से नहीं चल झेलते, नहीं गुजरता है, ज़्यादा लोग ज़्यादा दिन तो ऐसे जातकों के लाइफ में प्रॉब्लम नहीं रहती। ये हाल ही में इनकी स्थिति सुधर जाएगी, टेंशन मत लो। और आगे धन कैसा रहेगा, तो देखो धन की स्थिति आपके पाम से ठीक दिख रही है, जीवन रेखा भी स्मूथली चली हुई है, भाग्य रेखा भी ठीक है, सूर्य रेखा भी अच्छी है, माइंड रेखा भी कोई दोष नहीं है, हार्ट लाइन भी अच्छी है। तो जो मूलतः लाइन है वो मैं देखता हूँ वो अच्छी खासी कंडीशन में है और ग्रहों की स्थिति भी मिला जुला के आपके पाम पे ठीक है, वो मैं ग्रहों पे आता तो बताता हूँ। तो आगे धन की भी स्थिति ठीक रहेगी। धन की स्थिति देखने के लिए आप देख लो, भाग्य रेखा में कोई अवरोध तो नहीं है, जीवन रेखा अच्छी है, कोई ग्रह बहुत ज़्यादा वीक तो नहीं पाम पे है। ये सब चीज़ें कुछ मेजर चीज़ें आप देख लो, उससे आप इनकी प्रेडिक्शन दे दो, कोई चीज़ बड़ी बात नहीं है। अब इनके पाम पे मैं जनरल एनालिसिस की तरफ चलता हूँ और देखता हूँ कौन सी बातें क्लियर हो पा रही हैं इनके पाम के माध्यम से और कौन से अच्छे योग हैं। तो सबसे पहले देखो फिंगर, तो जुपिटर फिंगर काफ़ी सीधी है, तो जुपिटर की फ्लो एनर्जी की अच्छी रहती है, लेकिन अगर माउंट रहे तभी एनर्जी की अच्छी मिलती है, एनर्जी अच्छी मिलती है। तो इनके पाम पे माउंट थोड़ा गड़बड़ स्थिति में है, यहाँ से हल्का सा उभार, यहाँ से काफ़ी दबा हुआ एक दो लाइनें फील हो रही है जो राहु लाइन प्रतीत हो रही है मुझे, ये कहीं ना कहीं दर्शा रही है कि ये जीवन में कष्ट को दर्शा रही है। इनके लाइफ में किसी ना किसी वजह से कोई ना कोई प्रकार की कष्ट हो जाती होगी, ठीक है। और उसके बाद मैं दिखाता हूँ इनका सैटर्न। तो इनका जो सैटर्न है वो सीधी रह रही है, इनकी सैटर्न के फिंगर तो मेहनती इंडिकेट करते हैं और सैटर्न का माउंट भी हल्का सा उभार लिए हुए, लेकिन यहाँ से दबा हुआ तो इंसान मेहनती होता है, लेबोरियस होता है, स्पष्टवादी होता है, ईमानदार होता है, ये चीज़ें इंडिकेशन दर्शा रहे सैटर्न। सन का झुकाव सैटर्न की तरफ इंसान कैलकुलेशन अच्छा होता है, लाइफ की मैथमेटिक्स इनके इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट में से एक होते हैं। तो ये सब चीज़ें दिखा रही है इनके सैटर्न और सूर्य की झुकाव हो जाए तो। बुध फिंगर सीधी है तो इंसान कम्युनिकेशन अच्छा कर पाता है, जो खड़ी लाइनें आप देख पा रहे हो तो ऐसे अवस्था में इंसान के इंसान काफ़ी अच्छा होता है, दिल का मिलनसार होता है, लेकिन हाँ लाइफ में ऐसे कोई प्रॉब्लम्स भी आते हैं जिनमें इंसान को धोखा मिलता है, ये भी एक प्रॉब्लम रहती है ऐसे जातकों के जीवन में कि कोई ना कोई कभी ना कभी ऐसे लोगों को धोखा ज़रूर देते हैं।
तो इनका मूल क्वेश्चन था कि अभी बहुत ख़राब समय से गुजर रहा हूँ, आगे कब से अच्छे आएँगे, तो आगे आपके अच्छे आएँगे, आपके आप क्यों ख़राब समय से गुजर रहे हो वो मैंने अर्लियर बताया, आगे टेंशन मत लो, आगे आपके एक दो साल वेट कर लो और समय अच्छे ज़रूर आने वाले हैं, ठीक है। फिर देखो तो इनके पाम पर ये एक समझदारी का योग है, अगर ऐसा कोई लूप बने तो अगर ये सीधी रहे तो बहुत अच्छा है, लेकिन ये बहुत बहुत स्पष्टता नहीं है तो इंसान के जीवन में उससे कभी कभार कोई डिसीजंस ऐसे लिए जाते हैं जो उसके लिए सही साबित नहीं होते हैं। ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम इनके पाम पे दिख रही है। तो कोई भी आप डिसीजन लो तो उसको सोच समझ के लो, अगर पॉसिबल हो तो दस दो तीन लोगों से जो आपके अपने हैं उनसे डिस्कस करके लो, आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। अब फिर देखो तो इनके पाम पे जुपिटर, जुपिटर इसकी स्थिति जो इनके पाम पे मैंने दिखाई कि यहाँ से काफ़ी आपको दबाव फील होगा। तो ये बैलेंस स्थिति में नहीं, पारिवारिक टेंशन, दाम्पत्य जीवन में कला कचकच और कभी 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 शादी भी बहुत विलंब से होती है, ये नॉर्मल समस्याएँ रहती है इनके ऐसे जातकों के लाइफ में। और जुपिटर पर कुछ ऐसे लाइन है, ये राहु लाइन है, ये कहीं ना कहीं दर्शाती है कि इंसान के जो अपने हैं उनको जीवन में ज़रूर धोखा देता है, अगर ये लाइन इस अवस्था में बनी हो किसी पाम पे तो। फिर एक प्रोग्रेस लाइन के जुपिटर पे मैं देख पा रहा हूँ, ये कहीं ना कहीं इंडिकेट कर रही है कि जीवन में कुछ तरक्की का मार्ग भी बन, बना होगा अर्ली एज में, इक्कीस बाईस की ईयर्स के बाद, तो वो अभी फ़िलहाल नहीं है और ऐसे में इंसान थोड़ा प्रोग्रेस करता है उस एज से, ठीक है, तीस वर्ष की आयु तक। क्योंकि ये देखो प्रोग्रेस लाइन कब की है, ये प्रोग्रेस लाइन सीधी है तो निरंतर तो नहीं इसके विषय में कहा जा सकता है, लेकिन अर्ली एज में प्रोग्रेस ज़रूर हुआ होता है। फिर देखो सैटर्न, तो सैटर्न पे आप देखोगे कि कुछ इनके फेट लाइन में कुछ ऐसे इंडिकेशंस बने हुए हैं, एक जुपिटर की तरफ है, एक सूर्य का, तो जीवन का लास्ट पीरियड अच्छा रहेगा। कुछ मनी मैनेजमेंट के भी योग बने हुए हैं भाग्य रेखा से, तो ये मनी मैनेजमेंट लास्ट पीरियड में दर्शाते हैं लोग का जीवन का लास्ट पीरियड अच्छा बीतता। एक ब्रांच अगर जुपिटर की तरफ चला जाए तो समा, आ, सरकारी लाभ, पॉलिटिक्स लाभ का भी इंडिकेशन है, और अगर सन की तरफ चला जाए तो फॉरेन योग के भी इंडिकेशन दर्शाता है। और सैटर्न का अमाउंट जैसे मैंने बताया यहाँ से हल्का सा उभार तो इंसान का बदन फैटी हो सकता है, थोड़े से फैट कंज्यूम कर सकते हैं, और कभी कभार ऐसे लोग आलसी भी हो सकते हैं, लेकिन अगर ये मेहनत करे तो सेवेंटी से सिक्सटी परसेंट को मेहनत का फल आएगा। पामिस्ट्री एक चीज़ से नहीं होती, बाकी भी चीज़ देखनी पड़ती है। सूर्य बुध काफ़ी प्रभावित किया मुझे, दोनों का सूर्य का स्टिफनेस बुध के तरफ है तो बिजनेस इंडिकेट करता है, बिजनेस में तरक्की इंडिकेट करता है, लेकिन बुध रेखा कटी कटी है तो ये थोड़ा सा लॉस भी इंडिकेट करता है। तो पामिस्ट्री सब चीज़ के बाद प्रिडिक्शन दो आप, लेकिन एक सूर्य रेखा है तो इंसान काफ़ी लॉजिकल होगा, लॉजिकल पर्सनैलिटी होगा, सोच समझ के काम करता होगा, टेक्निकल वे काफ़ी स्ट्रांग होगा। ऐसे लोग काफ़ी ज़्यादा क्रिएटिव होंगे। अब क्रिएटिव क्या हो गया कि ऐसे लोग के मन में कोई ना कोई आइडियाज़ चलते होंगे जो जिसको अगर ये अप्लाई कर अपने जीवन काल में तो काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल ऐसे जातकों के लिए साबित होगा। एक सूर्य रेखा का मतलब एक प्रोफेशन, एक सोर्स से इनकम तो ज़रूर रहता है। इंसान कभी भी कष्ट में भी रहे तो इंसान अपना मनोबल नहीं छोड़ता, हिम्मत हमेशा रखता है। ये हिम्मत दर्शाता है कहीं ना कहीं मान सम्मान के जस का पात्र भी होता है अपनी ईमानदारी की वजह से। और एक सूर्य रेखा वाले इंसान काफ़ी स्पष्टवादी होते हैं और ऐसे लोग क्लियर बोलने वाले होते हैं, कभी फेक बात में नहीं रहते, लॉजिक से सारा कुछ समझने वाले होते हैं। अगर ये लोग ट्राई करें तो ये लोग कुछ अच्छा भी कर सकते हैं। सूर्य रेखा अच्छी बड़ी है, ये कहीं ना कहीं दर्शा रही है इंसान की पर्सनालिटी में तेज होगा। फिर देखो तो इनके पाम पे बुध, तो बुध कहीं ना कहीं इनका वीक अवस्था में जा पा रहा है। सूर्य की शिफ्टनेस है तो बिजनेस के प्रति लोग आकर्षित रहते हैं, लेकिन बुध वीक अवस्था में जाए तो ये इंसान के वीक ने वीक बन पॉइंट बन जाता है। इंसान ज़्यादा सोचने वाला हो जाता है, छोटी चीज़ कोई बड़ी तरह से लेता है और काफ़ी टेंशन में रहता है। और ऐसे लोग, इनका एक और सवाल था, बीमार भी रहता हूँ, तो मैंने इनको कहा कि आप देखो बीमारी का योग तो आपके पाम पे नहीं है। हम मैंने इनको एक चीज़ पूछी जब हमारी कन्वर्सेशन हुई थी, क्या आपको डॉक्टर, मैंने एक चीज़ कन पूछी, क्या मैंने ये कन्फर्म कही, कन्फर्म होके मैंने ये बात कही कि आप कभी भी कोई चेकअप कराओ तो उसका रिजल्टेंट आपको ज़ीरो आएगा। तो इनका आंसर था यस, वो हमेशा ये होता है। तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है हेल्थ से रिगार्डिंग, बस आप ज़्यादा सोच रहे हो, आपकी नर्वस सिस्टम वीक है, इम्यून सिस्टम वीक है बुध की वजह से, तो ज़्यादा सोचो मत, थोड़ा सा समय का भी दुष्प्रभाव है। और ट्राई करो कुछ फिजिकल एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करो या बढ़ाओ, तो जॉगिंग, जॉगिंग रनिंग रनिंग वगैरह करो, जिससे जो भी चीज़ें नॉर्मल दिक्कतें हैं वो ख़त्म हो जाएंगी। ज़्यादा सोचने पर प्रेरित मत रहो। ये बुध आपकी नर्वस सिस्टम को काफ़ी वीक कर रहा है। फिर देखो तो इनके पास मंगल, तो मंगल अच्छी अवस्था में तो लॉजिक की बातें, ज़मीन ज़्यादा से जुड़ा हुआ इनका कार्य हो सकता है, खानदान हो सकता है। और मंगल अगर प्रबल हो पाम पे तो इंसान में एक पराक्रम रहता है, तेज रहता है, कुछ करने कुछ करने की ललक रहती है और लॉजिक से बातें से ज़्यादा वो काफ़ी समझ में आती है। फिर चंद्रमा भी काफ़ी स्ट्रांग है, तो थोड़ा सा ऐसे लोग इमेजिनेशन पावर काफ़ी स्ट्रांग होता है, चंद्रमा स्ट्रांग अच्छी तरह शीतलता अच्छी रहती है, ईमानदार होते हैं, लोग से जुड़ा हुआ कार्य करते हैं, लोग से जुड़ाव रहता है, लोग इनको काफ़ी चाहते हैं और लोग कोई भी जनता से जुड़ा हुआ काम करे, लोगों से जुड़ा हुआ काम करे, इंसान काफ़ी ज़्यादा वैल्यू को भी पाता है। और चंद्र अच्छा रहने का इंसान में एक शीतलता रहती है, पैसे की फ्लो अच्छी रहती है जीवन में जब भी इसका समय इनके लाइफ पे आता है। और चंद्रमा अच्छा रहने का इंसान की पर्सनालिटी काफ़ी अच्छी होती है। फिर देखो तो शुक्र इनका थोड़ा वीक जा रहा है, जुपिटर सुख में अनबैलेंस है तो घरेलू मामले में कला कचकच हो जाता होगा, तो उसके लिए मैं इनको रेमेडी दूंगा। और शुक्र माउंट तो उभार है, लेकिन कुछ वरीड की लाइनें मैं देख पा रहा हूँ, तो ये कहीं ना कहीं दर्शाती है टेंशन्स और दाम्पत्य जीवन के सुख में कमी, पारिवारिक सुख में कमी, ये सब थोड़ा दर्शाती है। संसारिक सुख में थोड़ा सा झेलना झेलना पड़ सकता है, लेकिन शुक्र कुछ लाइनें हैं तो लग्जरी का मूलता सुख ऐसे जातकों को मिल जाता है। फिर देखो तो मंगल, मंगल मीडियम अवस्था में एनर्जी अच्छी रहेगी, कुछ लाइनें वरीड के देख पा रहा हूँ तो ये भी टेंशन का नेचर इंडिकेट करती है। कहीं ना कहीं ऐसे लोग का नेचर काफ़ी टेंशन भरा होता है।
फिर देखो तो इनकी जीवन रेखा, तो जीवन रेखा देखो कुछ डिपेंडेंसी का योग इनके पाम पे लगभग बाईस तेईस तक आ रहे थे, फिर इनका जीवन रेखा ठीक ठाक चला। एक राहुल लाइन ने काटा, ये लगभग थी इनकी एज ट्वेंटी सेवन के अराउंड, फिर एक एज लगभग इनकी थर्टी नाइन के अराउंड इनके राहुल लाइन ने काट दिया। तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम इंडिकेट कर दूसरे पेज से काफ़ी क्लियर देखा। तो दो साल में ऐसे लोग हैंड टू माउथ होता है, हैंड टू माउथ कैसे होगा, इन्वेस्टमेंट करके होगा, पैसा लगा के होगा। अभी ये कर्ज में है, तो चूँकि फेट लाइन का भी इनको साथ नहीं मिल रहा है तो ये कर्ज में इस वजह से। और दूसरी चीज़ क्या है कि इनकी राहु लाइन भी इनके पाम पे है, तो जो इन्होंने इन्वेस्ट किया होगा उनका इनको काफ़ी घटा सा होगा, ये हैवी फाइनेंशियल लॉस इंडिकेट कर रहा है ये लाइन, ठीक है। और आप लोग एक गलत फहमी मत रहना कि ये क्रॉस बन गया, ठीक है, ये क्रॉस नहीं है, क्रॉस कभी भी होगा तो मिडिल में होगा, ठीक है, कभी साइड में क्रॉस नहीं आएगा, ये क्रॉस का नियम है। और क्रॉस लक लाइन के साथ अगर होगा भी तो वो मिडिल में होगा, लेकिन मूलतः देखा गया है कि वो लक लाइन के साथ नहीं रहता है, ठीक है। तो ये मिस्टीरियस क्रॉस का इंडिकेशन नहीं है, ये लॉस का इंडिकेशन है, ओके। फिर देखो तो इनका पाम पे मैं दिखाऊँगा जीवन रेखा, तो इनकी जीवन रेखा छोटी समझ के ये मत समझना कि छोटी है। फिर एक जो इनकी जीवन रेखा में कट्स था ये लगभग इनके लाइफ में था फिफ्टी फाइव की एज में, तो वो हो सकता है उस समय तक चला भी जाए। तो देखो इनकी जीवन रेखा छोटी है, ये मत समझना कि ये बहुत छोटी है, आगे चल के ये, ये इनकी भाग्य रेखा ही जीवन रेखा बनेगी और हो सकता है ये अटैच भी हो जाए आगे चल के। और यहाँ पर एक मंगल रेखा मैं पूर्ण देख पा रहा हूँ, तो इनकी एज अच्छी ही है, ऐसा कुछ एज ख़राब नहीं है, एज तो भगवान के ऊपर छोड़ दो, लेकिन ये जीवन रेखा छोटी नहीं है, आगे चल के इनकी लक लाइन ही इनकी फेट लाइन बन जाएगी। मैं एज प्रेडिक्ट नहीं करता क्योंकि, लेकिन हाँ जो मेरा एक कंडीशन है दीर्घायु में रखने का, उसको मैं उसमें इनको नहीं रखूँगा मैं, लेकिन मैं पर्सनली एज प्रेडिक्ट नहीं करता, लेकिन ये मुझे पता है कि आगे चल के ये जीवन रेखा फेट लाइन इनकी जीवन रेखा बन जाएगी, ठीक है। फिर देखो तो माइंड रेखा, तो माइंड रेखा इनकी है, ये काफ़ी अच्छी है, लेकिन यहाँ पर आपको दबाव फील होगा इनके फोर्टी वर्ष के आयु तक, फिर आगे काफ़ी स्मूथ है। और जहाँ तक मैं बताऊँ कि माइंड रेखा हार्ट रेखा में काफ़ी अच्छा डिस्टेंस है, तो ये डिस्टेंस दर्शाती इंसान काफ़ी समझदार होता है, काफ़ी तेज़ होता है, हार्ट लाइन काफ़ी अच्छी है, तो इंसान कभी कभी रूड भी हो सकता है, रूडनेस भी आ सकती है, थोड़ा स्पष्टवादी होता है, लेकिन हाँ दिमाग का काफ़ी तेज़ और तीव्र होता है। फिर देखो तो इनकी भाग्य रेखा, तो इनकी भाग्य रेखा एकदम यहाँ मणिबंध से चली। और देखो जीवन रेखा को मैं इनको पहले अच्छे से आप लोगों को समझा दूँ, ये इनकी जीवन रेखा लगभग जा ही रही है सेवेंटी ईयर्स तक, ठीक है, अब सिक्सटी फाइव टू सेवेंटी के बीच तक, ठीक है। आगे क्या होगा ना, आगे इनकी लक लाइन इनकी जीवन रेखा बन जाएगी, लेकिन जो एक पर्सनली मैं का एज काउंट करता हूँ ना, वो ये दीर्घायु जो एज है मेरा सेवेंटी फाइव प्लस, उसके लिए जीवन रेखा पाम पे पूर्ण होना चाहिए, तो इसलिए मैं उसमें उसको नहीं रख रहा हूँ, लेकिन इनकी एज भी अच्छी है, ठीक है, इसका टेंशन मत लेना। उसके बाद देखो तो आप एज का कोई नहीं जानता, वो भगवान ही जानते हैं, इसलिए उसका प्रेडिक्शन मैं नहीं करता। फिर इनकी फेट लाइन काफ़ी अच्छी सीधी सानी तक गई है, ये बहुत उत्तम फेट लाइन मानी जाती है, लेकिन इस पीरियड में जैसा मैंने दिखाया डिस्टर्बेंस था, लेकिन फेट लाइन तो पाम पर है, इंसान का काम होते चला जाएगा। हाँ थोड़ा मेंटली प्रेशर देगा इस पीरियड में, जैसा मैंने दिखाया।
या कम दिखने वाली भी फेट लाइन है और ये एक्सपेंस भी दर्शा रही है लगभग थर्टी नाइन फोर्टी के एज में। फिर आगे भी हल्का सा चला है तो चला तो है, ये हो सकता है आगे डार्क हो जाए, छः महीने में डार्क होते हैं। तो इनको बेसिकली फोर्टी वन फोर्टी टू के बाद इनको साथ मिलने का चांसेस है इनके फेट लाइन को। आगे बहुत अच्छी चली है, जैसा मैंने बताया कि ये जब क्षेत्र ऐसा ले इंसान को लास्ट पीरियड में काफ़ी कमाई होती है। फिर सूर्य माउंट की सूर्य रेखा काफ़ी प्रबल है, तो काफ़ी अच्छी ये डेवलपमेंट इंडिकेट कर रही है कि इंसान काफ़ी ज़्यादा कंसंट्रेट होगा, एक नाव पर पैर रख के चलने वाला होगा, जितना बड़ा भी दिक्कत में आ जाए, इतने हिम्मती होते हैं ना ये लोग, निकल जाते हैं और निकल के कहीं ना कहीं अच्छा स्टैब्लिश कर लेते हैं। कुछ प्रॉपर्टी की लाइन भी चालीस के बाद मैं देख पा रहा हूँ, तो ये प्रबल नहीं, इसकी इसकी चर्चा नहीं करूँगा मैं। और कुछ एक विद्या रेखा ये कहीं ना कहीं बेसिक नॉलेज इंडिकेट करते हैं, साथ में बेसिक नॉलेज काफ़ी अच्छी रहती है। और देखो बिजनेस में लॉस करने का एक और रीज़न था, इनकी बुद्धि रेखा काफ़ी छोटी छोटी है, कटी कटी है, तो ऐसे में बुद्धि रेखा हो ही नहीं। अगर कोई जो बिजनेसमैन अगर हो तो वो क्लियर हो, कटी कटी रहे तो कहीं ना कहीं लॉस दर्शाती है। ऐसे लोग इसकी रेमेडी करके कोई बिजनेस कहीं चाहिए, और कहीं ना कहीं पेट की समस्या भी ऐसी बुद्ध रेखा दर्शाया करती है, ठीक है। ऐसा लोग पेट की समस्या से पीड़ित रहते हैं, तो वो माइनर होगा, मेजर नहीं होगा, इसका टेंशन मत लो। दूसरी चीज़, इनके पाम पे ये रेखा ये कहीं ना कहीं यात्रा इंडिकेट करती है इनके लाइफ में, और कुछ ऐसी लाइनें हैं ये कहीं ना कहीं मनी मैनेजमेंट पे इंडिकेट करती है। उनके थंब को देखो, इनका थंब का फर्स्ट सेकंड दोनों अच्छा है, लेकिन हाँ सेकंड फेज हल्का सा झुकाव ले रहा है तो इंसान का स्वभाव लचीला होता है, इंसान मुड़ जाता है कहीं ना कहीं, इसको मैं अच्छा ही मानता हूँ क्योंकि जब इनका काम नहीं हो तो इंसान को कभी मुड़ भी जाना चाहिए। सेकंड फैलेंस काफ़ी अच्छा है, इंसान अपने सम्मान की रक्षा कर पाएगा बहुत कष्ट में आने के बाद भी। और कुछ डिज़ायर्स की लाइनें बनी हुई हैं तो डिज़ायर्स डिज़ायरेबल पर्सनैलिटी रहती है, लेकिन मूलतः ऐसे जातक सोचते हैं कि ठीक ठाक से जीवन कट जाए, मूलतः ये इनका सोच रहता है। तो इनका जो बेसिक क्वेश्चन था आगे इसकी स्थितियाँ क्या है, देखो इकतालीस बयालीस से सुधरने की स्थिति है, टेंशन मत लो। और आ, आपका आगे आपके जीवन पे पाप के भाग्य का भी साथ अच्छा मिलेगा। ग्रह मूलतः आपके पाम पे ठीक ठाक मीडियम अवस्था में है तो वो भी कहीं ना कहीं अच्छा इंडिकेट करे, तो आगे का जीवन सुखद रहेगा। थोड़ा सा प्रेशर है अभी, इसको थोड़ा सा झेल लो, मैंने अर्लियर बताया। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करें, लोगों को शेयर जरूर करें। अगर आप हमसे पर्सनली परामर्श लेना चाहते हैं तो हमारा नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उससे लेके मेरे संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।